आज हम पढ़ेंगे एक बचन और बहु बचन में कोई भी एक चीज होती है बहु बचन में कोई भी धेर सारी चीजें होती है लेकिन एक ही तरह की देखो आज लेशन नमबर शिक्स बचन नमबर यह हम लोग आज पढ़ाई करेंगे आज देखो एक लड़का बहुत सारे लड़के एक गुट्ता बहुत सारे गुट्ते एक चुहा बहुत सारे चुहे एक पौधा बहुत सारे पौधे अब इसकी परिभाशा क्या है वचन की क्या परिभाशा होती है वचन किसी चीज की संख्या बताता है संख्या मेंज नमबर वचन किसी चीज की संख्या बताता है कितने नंबर्स में वो चीजे हैं वो बताता है अब हम पढ़ेंगे कि वचन कितने प्रकार के होते हैं कितने भेड होते हैं वचन के एक वचन बहु वचन एक में एक बुक है एक वचन में बहु वचन में तेर सारी बुक है लेकिन बुक्स ही हैं दुसरी और चीजे ने टेवल कुछ रहेंगे किताबें ही रहेंगी एक वचन शब्द के जिस रूप से किसी के एक होने का पता चले जिस जिस से किसी एक होने का पता चले उसे एक वचन कहेंगे जैसे बिल्ली, किताब, पत्ता, नदी बहुवचन में शब्द के जिस रूप से एक से अधिक संख्या का पता चले उसे बहुवचन कहेंगे यहां बिल्ली यहां बिल्ली यहां किताब यहां किताबे यहां पत्ता यहां पत्ते यहां नदिया यहां नदी और यहां पे नदिया ठीक है अब यहां पे कुछ टेवल्स बना के दिये हुए हैं इसे आपको याद करना है यहां गोड़ा गोड़े पैसा पैसे केला केले गमल गमले, मुर्गा, मुर्गे, बेटी, बेटियां, छोटी की मात्रा है, इसमें बड़ी की मात्रा रहेगी, तो बहु बचन में ये छोटी की मात्रा हो जाएगी, और यहाँ पर या लग जाता है, घड़ी, घड़ियां, गाड़ी, गाड़ियां, रोटी, रोटियां, नदी, न चाएं, माला मालाएं, शाखा शाखाएं, कविता कविताएं, कथा कथाएं, दिश्य दिश्य आएं और अब यह है, हमारा अभ्यास, मिस्ट यह वर्कशीट है, इसको देखके आपको अपनी नोट्बुक पे कम्प्लेट करना है, ठीक है, इन सब को वहुवचन में बढ़ जोगे, पौधा का क्या वहुवचन होगा, किताब का क्या होगा, केला का क्या होगा, रोटी का क्या यहां आटो रिक्षा, मेनी है कि जित्र देखके वचन बताना है, एक वचन है कि बहुवचन है, आपको बताना है, ठीक है, पर उचित सब्द सेवा के पूरा करो, यहां पर बच्चा बच्चे, मचली मचलियां, किताब किताबें, केला केले, ठीक है, के लच है, भस्वा defory, हाइब कि बह जिए ओल Annoys Online, कि निएarlo तory को ंखा के रिग पूपन अंहारा experience, कि बच्था चेखके फ़्या, दो ताना है, रिक्षा उले कि अटा हैं, किस्वार के पाना है, जIVE ऐ प सपरता है किया एक बचला है, भाक्पित।